Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि sunscreen को रीअप्लाई कैसे करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको हर दिन sunscreen को अप्लाई करना है। हर दो से तीन घंटे में आपको sunscreen को रीअप्लाई करना है, क्योंकि sunscreen का इफेक्ट खत्म हो जाता है दो से तीन घंटे बाद, तो आपको रीअप्लाई करना है। अगर आप ऑफिस में हैं, आप घर पे हैं, आप कहीं बाहर जा रहे हैं, आपको sunscreen reapply ज़रूर करना है। आज मैं आपको बताऊंगी कुछ मेथड्स की sunscreen को रीअप्लाई कैसे करते हैं। चार तरीका है, ईजी तरीका जिससे आप अपने sunscreen को रीअप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट होता है नॉर्मल sunscreen जो आप यूज़ करते हैं उसको आपको रीअप्लाई करना है। दूसरा होता है आप स्टिक sunscreen यूज़ कर सकते हैं। फिर आप थर्ड स्प्रे sunscreen यूज़ कर सकते हैं एंड फोर्थ नंबर पे आप पाउडर sunscreen यूज़ कर सकते हैं। सो फर्स्ट नंबर वाला जो है लाइक नॉर्मल आप जो भी sunscreen यूज़ करते हैं उसको कैसे रीअप्लाई करना है, तो आप नॉर्मल आप अपने फेस को टिश्यू से वाइप करेंगे या डैप डैप करेंगे। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह आ रहा है तो आप टिश्यू से उसको डैप डैप करके जो भी ऑयल आ रहा है आपके फेस पे उसको रिमूव करेंगे एंड फिर आप थोड़ा सा अमाउंट लेंगे sunscreen का, जितना अमाउंट आपको चाहिए, एंड फिर आप उसको अपने फेस पे रीअप्लाई करेंगे। सेकंड होता है कि अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा ऑयली है या फिर आप बाहर है, ट्रैवल कर रहे हैं, डस्ट है, डर्ट है, तो आप स्प्रे मिस्ट यूज़ कर सकते हैं। आप अपने बैग में कैरी कर सकते हैं। सिंपल मिस्ट को अपने फेस पे स्प्रे करेंगे एंड फिर आप कॉटन से या फिर टिश्यू से वाइप करेंगे फेस को और फिर आप sunscreen को रीअप्लाई कर लेंगे। थर्ड है इजी, अगर आपका बहुत ज़्यादा ऑयली एक्ने प्रोन स्किन है तो आप सिंपल फेस वॉश से फेस को क्लीन करिए एंड फिर आप अपना जो भी नाइसिनामाइड सीरम है वो अप्लाई करिए और फिर आप sunscreen अप्लाई कर लीजिए। एक और बहुत ही सिंपल तरीका है कि नॉर्मल फेस को वाटर से वॉश करिए एंड फिर डैप डैप करके लाइक जो भी एक्सेस वाटर है उसको रिमूव करिए एंड फिर आप sunscreen को अप्लाई करिए। सेकेंड यूज़ करने का तरीका है स्टिक sunscreen. स्टिक sunscreen बहुत ईजी होता है। मैं पर्सनली स्टिक sunscreen प्रेफर करती हूँ यूज़ करना, क्योंकि बहुत ईजीली आपके makeup पे या नॉर्मल आप ट्रैवल कर रहे हैं ना, आप कहीं पे भी बैठे हुए हैं, आप कार में बैठे हुए हैं, ऑटो में बैठे हुए हैं, ऑफिस में बैठे हुए हैं, आप आपको क्या करना है, just open it and swipe करिए और you are good to go. So guys, बहुत इजी होता है, बहुत हैंडी होता है एंड अच्छे से आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। मैं वेकेशन पे गई थी, बीच वेकेशन पे, वहाँ पे भी मैं सिर्फ और सिर्फ स्टिक sunscreen ही यूज़ करती थी। अपने इनफैक्ट बॉडी पे भी इसको अप्लाई कर लेती थी बहुत ईजिली और पूरे फेस पे भी ईजिली अप्लाई कर लेती थी। ऑल्दो ये उतना अफोर्डेबल नहीं होता है, बट फिर भी अगर आप अच्छे से इसको दो से तीन बार डेली यूज़ करेंगे तो एक स्टिक sunscreen आपका एक महीने तो चल जाएगा। उसके बाद इसके कुछ ऑप्शंस मैं आपको बता देती हूँ और मैं यहाँ पे भी डाल दूँगी उनके पिक्चर्स और लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। फर्स्ट नंबर पे जो है काफ़ी अच्छा है ये Dot & Key का sunscreen स्टिक, फिर अर्थ रिदम का भी काफ़ी अच्छा है, फिर सन स्कूप का भी आप यूज़ कर सकते हैं। कोई भी अच्छा P A plus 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 S P F fifty plus rating वाला आप sunscreen स्टिक यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं स्प्रे। लाइक अगर आपके पास स्प्रे है, sunscreen स्प्रे है, तो आप जस्ट अपने टिश्यू पेपर से फेस को क्लीन करेंगे, जस्ट डैप डैप करके एंड स्प्रे करके let it be, वो ड्राई होके नॉर्मल आपका स्किन, आपका जो sunscreen है आपके फेस पे लग जाएगा। आप सिमिलरली अपने बॉडी पे भी स्प्रे कर सकते हैं। ये भी काफ़ी ईजी होता है अप्लाई करना। It just कभी कभी आपको ये ध्यान रखना है कि उसका टेक्सचर कैसा है और अगर आप makeup वगैरह किए हैं और बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह आ रहा है तो उसको अच्छे से रिमूव करके ही आपको अच्छे से स्प्रे अप्लाई करना है। ये भी काफ़ी ईजी होता है एंड अच्छे से आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। कुछ स्प्रे sunscreen में मैं आपको बता देती हूँ, आप सन स्कूप का स्प्रे sunscreen यूज़ कर सकते हैं, आप डर्माको का स्प्रे sunscreen यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद न्यूट्रोजेना का भी स्प्रे sunscreen काफ़ी अच्छा है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे आता है पाउडर sunscreen. अभी इंडिया में उतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, डर्माको ने अपना पाउडर sunscreen निकाला हुआ है। बहुत इजी होता है अगर आप स्पेशली makeup किए हुए हैं या ऑफिस में आपको टाइम नहीं है, जस्ट आपने पाउडर sunscreen अप्लाई किया अपने फेस पे and you are good to go. अगर आप इंडोर हैं तो पाउडर sunscreen ईजिली आप अप्लाई कर सकते हैं एंड आपके स्किन को प्रोटेक्ट करेगा अच्छे से। सो गाइज इसमें आप यूज़ कर सकते हैं डर्माको का पाउडर sunscreen एंड फिर सुपर गुप का पाउडर sunscreen एंड बिलारे का पाउडर sunscreen यूज़ कर सकते हैं। इंडिया में उतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं है एंड जो भी अवेलेबल है वो काफ़ी कॉस्टली है। सो I would suggest कि आप स्टिक sunscreen ज़रूर रखिए अपने पास, बहुत ईजी होता है अप्लाई करना, कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। आपको लाइक DOT & KEY मैंने परचेज़ किया था एंड अभी अच्छा खासा चल रहा है गाइज, ऑलमोस्ट अब ख़त्म होने वाला है। It just कि जब भी आप स्टिक sunscreen यूज़ करते हैं ना तो आप अप्लाई करने के बाद एक एक स्वाइप लाइक टिश्यू पेपर से एक स्वाइप कर दीजिए ताकि जो भी एक्सेस डर्ट वगैरह इस पे है वो इसी पे ना रह जाए। जस्ट इतना ही आपको करना है। लाइक ये बहुत अच्छे से आपकी स्किन को सनरेज से प्रोटेक्ट करता है। और गाइज I would suggest कि अगर आप घर पे हैं तो आप फेस को क्लीन करिए, फिर आप अपना जो भी सीरम वगैरह वो अप्लाई करिए, और नहीं भी है तो सिर्फ मॉइस्चराइज़र या sunscreen अप्लाई कर लीजिए। ये एक बेस्ट तरीका होता है sunscreen को रीअप्लाई करने का। एंड घर पे हैं तो आप तीन घंटे, तीन से चार घंटे भी रुक के रीअप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एग्जैक्टली डायरेक्ट सन में जा रहे हैं, एक्सपोजर हो रहा है ज़्यादा, तो आपको ज़्यादा दो दो से ढाई घंटे में रीअप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। सो ये था आ, कुछ तरीका आपको sunscreen reapply करने का। अगर आपका बहुत ज़्यादा ऑयली एक्ने प्रोन स्किन है तो मैं सजेस्ट करूँगी कि या तो आप स्प्रे वाला यूज़ कर सकते हैं या स्टिक वाला यूज़ कर सकते हैं, या फिर सिंपल आप टिश्यू से डैप करके आपका जो भी गो टू sunscreen है आप वो अप्लाई करिए। बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपको एक अच्छा sunscreen अप्लाई करना है, चाहे वो केमिकल हो या मिनरल हो या फिर हाइब्रिड हो, कोई भी sunscreen हो, it just कि आपके स्किन को सूट करना चाहिए, आपको अच्छा लगना चाहिए, क्योंकि sunscreen एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपको डेली डेली अप्लाई करना है एंड री अप्लाई करना है। तो it's very important कि आपको हर दिन वो अच्छे अच्छा लगना चाहिए अप्लाई करना, उसका टेक्सचर अच्छा होना चाहिए, हैवी नहीं होना चाहिए, एस पी एफ फिफ्टी होना चाहिए, P A plus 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 rating होना चाहिए एंड वो आपके सेंसिटिव स्किन या जो भी ऑयली स्किन है उसको सूट करना चाहिए। सो गाइज ये था मेरा वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो like share subscribe. Till then keep watching, bye bye.